नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में आज हम लोग रिव्यू करेंगे Maruti की तरफ से आने वाली ertiga का। ये ertiga का वी एक्स आई वेरिएंट अभी आप देख रहे हैं, जो कि एक्स शोरूम आती है nine point eight three lakhs, नौ लाख अस्सी हज़ार की। तो इसी वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि क्या इसमें फ़ीचर्स एंड क्या लुक्स मिलते हैं इस प्राइस रेंज में आपको। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके फ्रंट लुक के बारे में, कैसी दिखती है सामने से। तो कुछ ऐसा इसका लुक मिलता है आपको फ्रंट से, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसके फ्रंट बम्पर पे दिए गए फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं इसका फ्रंट बम्पर। फ्रंट बम्पर आपको बॉडी कलर में ही मिलने वाला है। साथ ही में आप देख सकते हैं यहाँ पर मिल जाता है इसका फॉग लैम्प, जो कि हेलोजन्स में ही रहने वाला है। इसके साथ ही आपको ब्लैक का टिंट मिलेगा, ब्लैक ब्लैक का थोड़ा सा एलिमेंट मिल जाता है इसके बम्पर में। बाकी ग्रिल के बारे में बात करते हैं तो ग्रिल आपको क्रोम ब्लैक ग्रिल मिल जाएगा, जहाँ पे कुछ कुछ क्रोम का एक्सेंट है और क्रोम का छोटा सा पतला सा पट्टी गया ऑल ओवर द इसका ग्रिल। और लाइट के बारे में बात कर लेते हैं। लाइट आपको हेलोजन्स में ही मिलने वाला है, प्रोजेक्टर बेस्ड हेलोजन्स लैम्प रहने वाला है इसमें। और इसी के साथ यहाँ पर मिल जाएगा इसी में आपको इसका इंडिकेटर भी, हाई एंड लो बीम दोनों ही मिल जाएगा आपको। तो सामने से कुछ ऐसा दिखता है। अब चलते हैं इसके डायमेंशन की तरफ, चौड़ाई लंबाई की तरफ। तो इसमें जो लंबाई आपको मिल जाती है वो मिल जाती है forty three hundred and ninety five M की, चार हज़ार तीन सौ पंचानवे की लंबाई आपको मिल जाएगी। और हाइट इसका मिल जाएगा आपको सोलह सौ नब्बे का। और विड्थ चौड़ाई इसमें आपको मिल जाएगा इसका सत्रह सौ पैंतीस एम एम का। तो काफ़ी अच्छा इसमें मिल जाता है आपको। अब बात कर लेते हैं इसके टायर के साइज़ के बारे में, जो क्या टायर इसमें आपको मिलता है। तो कुछ ऐसा टायर आपको इसमें मिल जाता है, देख सकते हैं आप। इसके साइज़ के बारे में बात करते हैं तो one eighty five by sixty five R fifteen, पंद्रह इंचज़ का टायर इसमें आपको मिल जाता है। तो अब यही था इसके फ्रंट में। अब चलते हैं इसके पिछले भाग की तरफ और बात कर लेते हैं इसके रियर लुक के बारे में। तो कुछ ऐसा दिख जाता है इसका रियर लुक। कमेंट करना ना भूलें कि पसंद आया आपको इसका रियर लुक कि नहीं। बाकी इस पे दिए गए फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे कोई भी स्पॉइलर आपको नहीं प्रोवाइड किया गया है, सिर्फ और सिर्फ हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है और उसी के ऊपर आपको मिल जाता है एंटीना। के बारे में बात करते हैं, इसके रियर लैम्प्स के बारे में बात करते हैं हम लोग। तो इसमें आपको एलईडी रियर लैम्प मिल जाएगा, क्योंकि इसमें एलईडी का भी यूज़ किया गया है, जो कि सभी वेरिएंट में कंपलसरी है, ऐसा ही रियर लैम्प आपको मिलने वाला है। बाकी इसमें दिए गए फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें इंडिकेटर भी आपको मिल जाता है और रिवर्स लैम्प भी मिल जाता है, जो कि हेलोजन्स में ही रहेगा ऑफकोर्स। साथ ही में अगर बात करते हैं इसमें दिए गए अलग अलग चीज़ों के बारे में, तो इसमें पीछे में आपको सुजुकी का लोगो मिल जाता है, साथ ही में ertiga का बैजिंग और हाइब्रिड का बैजिंग। बाकी आप बम्पर देख सकते हैं, बम्पर पे आपको फोर रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। हाँ, फोर रिवर्स पार्किंग सेंसर आपको मिल जाएंगे और स्कर्टिंग आपको मिल जाता है रियर में। बाकी रियर से देखने पे आपको कैसे लगी आप कमेंट करना ना भूलें। अब इसी के साथ हम लोग चलते हैं इसके बूट स्पेस की तरफ और बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस के बारे में। तो सबसे पहले खोल लेंगे हम लोग इसका बूट।
बूट आपको मैनुअल ही मिलता है, कुछ ऐसे खुल जाता है बूट और ऐसा दिखता है बूट आपको। बूट के स्पेस के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको 208 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, जहाँ आप इसको अनफोल्ड करते हो इसके थर्ड रो को जब खुला रहता है। अगर आप फोल्ड कर दोगे तो ऑफकोर्स आपको अच्छा ही स्पेस मिलने वाला है, लेकिन इसमें आपको सेवन सीट्स का ऑप्शन मिल जाता है, इसकी वजह से थोड़ा सा आपको कटौती मिल जाता है इसके बूट स्पेस में। तो कुछ ऐसा दिखता है इसका बूट स्पेस। बाकी इसका जो स्पेयर टायर है वो आपको नीचे में प्लेस मिल जाएगा हैंगिंग ऊपर में, आप वहाँ पर से इसको खोल सकते हैं। अब चलते हैं इसके इंटीरियर की तरफ और बात कर लेते हैं इसके इंटीरियर फीचर्स एंड कंफर्ट के बारे में। तो सबसे पहले खोल लेते हैं इसका डोर। तो कुछ ऐसा डोर दिखता है इसका। इसके डोर के बारे में बात करते हैं तो डोर पे आपको सिंपल बेसिक फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि power windows and O R V M से रिलेटेड कंट्रोल्स। O R V M आपको manually adjustable and manually foldable O R V M मिलेंगे, सिर्फ और सिर्फ आप एडजस्ट कर सकते हैं, सॉरी एडजस्ट कर सकते हैं इसको आप ऑटोमेटिकली यहाँ पर स्विच से। बाकी डैशबोर्ड की तरफ हम लोग बढ़ते हैं तो कुछ ऐसा दिखता है इसका डैशबोर्ड। इंटीरियर आपको डुअल कॉम्बिनेशन के साथ मिलेगा, ब्लैक एंड बेज का कॉम्बिनेशन मिलता है आपको इस कार में, तो इस प्राइस रेंज के हिसाब से देखा जाए तो अच्छा है, प्रीमियम लगता है इंटीरियर। बात कर लेते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील के बारे में। तो स्टीयरिंग व्हील आपको कुछ ऐसा दिखता है, डी कट स्टीयरिंग व्हील मिलने वाला है, जो कि Maruti के ऑलमोस्ट सभी कार्स में भी आता है। इस पर दिए गए फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो लेफ्ट साइड पे आपको मीडिया से रिलेटेड कंट्रोल्स मिल जाएंगे बेसिक, एंड राइट साइड में आपको कोई कोई भी फीचर्स नहीं मिलते हैं ज़्यादातर। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐसा कुछ मिलता है। इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ हम लोग चलते हैं तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ ऐसा दिख जाता है आपको। बाकी लेफ्ट साइड में आपको मिल जाता है इसका RPM meter and right side में स्पीडोमीटर मिल जाता है। सेंटर में आपको छोटा सा स्क्रीन मिल जाएगा, इसकी वजह से बेसिक फीचर्स आप देख सकते हैं। अब चलते हैं इसके सेंटर की तरफ और सेंटर के बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। तो सेंटर आपको कुछ ऐसा दिखता है, आप देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं इसके टॉप से। तो टॉप पे आपको कोई भी स्क्रीन नहीं मिलता है, सिंपल से आपको रेडियो और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आपको मिल जाएगा एक प्लेयर। उसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर हैजार्ड लैम्प मिल जाएगा और एक कस्टम की आप लगवा सकते हैं, एक डेड की आपको मिल जाता है। उसी के नीचे हम लोग देखते हैं तो यहाँ पर मिल जाता है एसी से रिलेटेड कंट्रोल्स एंड वेंट से रिलेटेड कंट्रोल्स, यहाँ पे से आप एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी उसी के नीचे की तरफ हम लोग जाते हैं तो यहाँ पर मिल जाता है आपको 12 वोल्ट का आउटपुट के साथ आने वाला डोंगल, यहाँ पे आप लगा सकते हैं। बाकी उसके साइड में आपको मिल जाता है यूएसबी और साथ ही में ऑक्स वायर। उसी के नीचे हम लोग देखते हैं तो यहाँ पर मिल जाता है इसका फ़ोन कीपिंग स्पेस और उसके आगे थोड़ा हम लोग और बढ़ेंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा बोतल के लिए स्पेस, बोतल रखने के लिए स्पेस। अब आते हैं इस कार के गियर नॉब की तरफ। तो क्योंकि ये car five speed manual transmission के साथ आती है तो इस कार में आपको कुछ ऐसा ही गियर नॉब मिल जाता है, बाकी मिल जाता है। सीट अपहोल्स्ट्री की बात करें तो इसमें आपको फैब्रिक सीट्स मिल जाएंगी। प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी अच्छा सीट्स हैं एंड काफ़ी इंप्रेसिव लगता है ये कार बैठने से इंटीरियर में। इस कार में बाकी सारे फीचर्स के बारे में बात करते हैं हम लोग तो anti lock braking system, brake assist, central locking, child safety locks, anti theft alarm, एयरबैग्स का नंबर दो एयरबैग्स आपको मिल जाता है फ्रंट में। एंड साथ ही में अगर बात करते हैं बाकी सारे फीचर्स के बारे में, जैसे कि इलेक्ट्रिक ब्रेक फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन, ये सब फीचर्स आपको मिल जाएंगे। सीट बेल्ट वार्निंग, ये सब बेसिक फीचर्स आपको मिल जाएंगे जो कि किसी भी और इस प्राइस रेंज में आने वाली एम पी वी नहीं मिलते हैं। तो कुछ यही था इसके फ्रंट के बारे में। अब चल के देख लेते हैं थोड़ा इसका सेकेंड रो, क्या इसमें कंफर्ट मिलता है इस सेकेंड रो में और क्या कितना स्पेस मिलता है हम लोगों को। तो जैसा आप देख सकते हैं इसका सेकंड रो कुछ ऐसा दिखता है। इसके डोर में दिए गए फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो सिंपल आपको बेसिक फीचर्स मिल जाएंगे, जैसे कि हैंडल आपको क्रोम में मिल जाता है, साथ ही में ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल इसका विंडो मिल जाता है, उसके लिए यहाँ पे स्विच मिल जाएगा। और इसके नीचे आपको बोतल कीपिंग स्पेस मिल जाता है, एक बोतल रख सकते हैं आप आराम से। बाकी अगर सीट्स की तरफ चलते हैं तो सीट्स के बीच में आपको काफ़ी अच्छा नी रूम एंड काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाएगा। हेड भी आपका टच नहीं होगा और हेड का भी स्पेस बहुत अच्छा मिल जाता है इसमें आपको। इस सीट पे आप पांच आदमी आराम से बैठा सकते हैं, मैं तो कहता हूँ छठा भी बैठा दीजिएगा तभी दिक्कत नहीं होगा। बाकी एडजस्टेबल सीट्स हैं, यहीं पर से आप इसको खींच के थर्ड रो को आप जा सकते हैं। तो कुछ ऐसा दिखता है इसका सीट्स। रियर में वेंट्स भी आपको मिल जाएंगे इसके रूफ की तरफ, आप देख सकते हैं। बस यही था इसके सेकेंड रो के बारे में। थर्ड रो उतना दिखाने के लिए नहीं है, थर्ड रो में भी स्पेस मिलता है लेकिन उतना ज़्यादा स्पेस नहीं मिलेगा क्योंकि आप जानते हैं कि थर्ड रो है। अब बात कर लेते हैं इसके इंजन के बारे में कि क्या इंजन इस कार में आपको मिलता है और कितना माइलेज ये कार आपको ऑफर करेगी। इंजन टाइप की बात करें तो K fifteen C smart hybrid engine इसमें आपको मिल जाता है। बाकी बात करते हैं इसके डिस्प्लेसमेंट की, तो इसमें आपको 1460 सीसी का इंजन मिल जाता है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 101.64 bhp on 6000 RPM। और टॉर्क की बात करें तो 136.8 Nm का टॉर्क ऑन 4400 RPM, जो कि फोर सिलेंडर इंजन क्योंकि ये रहने वाला है। बाकी इसके माइलेज के बारे में बात करते हैं तो ये क्योंकि ये इंजन हाइब्रिड है तो आपको इसमें माइलेज भी अच्छा खासा मिल जाएगा। ये कार क्लेम करती है 20.51 kmpl का A R I claimed mileage petrol में, क्योंकि बस और बस पेट्रोल में ही आती है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक कुछ आता नहीं है इसमें, हाइब्रिड का ही ऑप्शन है आपको। तो कुछ यही था इस कार के बारे में फीचर्स। अब बात कर लेते हैं इसके ई एम आई के बारे में, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाएगा। तो इस कार को ई एम आई पे लेने के लिए आपको इसका टेन परसेंट डाउन पेमेंट करना पड़ेगा, जो कि रहने वाला है इसका एक लाख चौदह हज़ार रुपया। तो वो आप डाउन पेमेंट कर देंगे तो आपका जो मंथली ई एम आई बनेगा नाइन परसेंट का बनेगा, बैंक लोन के हिसाब से नाइन परसेंट का बने, नाइन पॉइंट एट परसेंट का। तो उसके हिसाब से आपको देना पड़ेगा पर मंथ पच्चीस हज़ार नौ सौ छः रुपया पर मंथ का आपको पड़ने वाला है अगर आप इसको चार साल के लिए लेते हो, ठीक है। और अगर आप इसको और एक्सटेंड करवा लोगे पाँच साल के लिए तो इसका ई एम आई आपको पड़ने वाला है इक्कीस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये का, जो कि पर मंथ के हिसाब से आपको मिलने वाला है। क्योंकि इस कार का प्राइस वेरी भी कर सकता है ऑन रोड के हिसाब से। वैसे जो हम प्राइस देख रहे हैं वो है दरभंगा के हिसाब से ऑन रोड दरभंगा बिहार, जो कि ग्यारह लाख चालीस हज़ार का पड़ता है। बस यही था इस कार के बारे में इंफॉर्मेशन। इन्फॉर्मेशन पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट कीजिएगा क्या पार्ट आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी रहा, और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा हमारे चैनल Roadstercity को ऐसे ही मज़ेदार इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। तब तक के लिए thanks for tuning Roadstercity, bye.